जश्पूर जिले के पठारी छेत्र में बारिश के मौसम में हर वर्ष अकाशी बिजली की चपेट में आने से काफी ग्रामिनों की मौत हो रही है इससे छेत्र के पंडरापाट, सन्ना, मनूरा, बगीचा, पत्थलगाउ छेत्र में बारिश का मौसम देहशत भरा रहता है अन्य जगोहों की अपेक्छा जादा गिरती है बतादेक इलाके के पाठ छेत्र के अधिकांस भाग में पहाडी कोरवा, आदिवाशी एवं गरीब लोग निवास करते हैं मनुश्य के अलावा मैवेशी समेत पेड़ पॉध्य और घरों को भी काफी छती होती है ऐसे में छेत्र के लोगों ने पठारी इलाके में बरसात के समय में होने वाली इस तरह की घटना से बशने के लिए तड़ित चालक यंत्र लगाने की मांग की है जिस से होने वाली छती से लोगों को बचाया जा सके पथलगाम इधाया गोमती साय और जनपत सदस्य संगीता राजवाडे ने मुख्यमंत्री विश्णु देव साय से मुलाकात की मुख्यमंत्री ने भी छेत्र में जल्द तड़ित चालक यंत्र लगाने का निर्देश भी दिये हैं ताकि लोगों का जीवन बचाया जा सके और मांग करने पर कोई सुन नहीं रहा है आदमी का करेगा तो इसमें लगना चाहिए हम लोके लिए तो आदमी सुरक्षित रहता कम से कम लोग पाठ शेत्र से हैं और हम लोग तड़ित चालक का मांग कर रहे हैं पूरवल सरकार से भी हम लोग इसकी मांग किये थे पर अभ जनों हर साल जानवर भी मर रहे हैं लोगी मर रहे हैं जाशपुर्पुरा जील और लिए समय से लोगों की मांग रही है ब्सेशेत्रों में विसेश रूरत से एक निश्ची दूरी पर दड़ी चलक का लगाया जाए ताकि इस प्रकार की घटना उंको रोका जा सके हमारे सीम साहब जी से जैसे ही सन्ना का घटना हुआ सीम साहब के साथ हम लोग बशात में बैठे थे और चर्चा में लाए कि भाई इस घटना से कैसे निजात पाएं तो बोले अधिकारी के जो आमला है हमारे जस्पूर के है जो बड़े बड़े अधिकारी है उनको कलेक्टर साहब को बोल दिया गया है कि ये का आप लोग